नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अतुल मौर आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पासपोर्ट साइज होटो बनवाने का सही तरीका कौन सा है अगर आप हमारे बताएगे इस टेप को फॉलो करते हैं और जिस तरह से मैं आपको बताऊंगा जिस तरह से मैं आपको ग पासपोर्ट साइज फोटो बनवाते समय दोस्तों जब भी आप कोई भी फॉम भरने जाते हैं ओनलाइन या ओफलाइन जब दोस्तों बात आती है पासपोर्ट साइज फोटो लगाने या ओनलाइन अपलोड करने की तो दोस्तों आपके पास जो भी उस समय पासपोर्ट साइ लेटर रूल उसे आप ध्यान से पढ़ लिजे और आप वैसे ही फोटो बना कर उसे लगाईए आपका फोटो कभी भी रिजेक्ट नहीं होगा दोस्तो अब हम आपको जो बताने जा रहे हैं उसे ध्यान से सुनिएगा क्योंकि दोस्तो सबसे ज़्यादा गलती यहीं पर होती है फोटो खिचवाते समय और उसे इडिट कराते समय तो दोस्तो इन सभी बातों का अगर आप ध्यान रखेंगे जो अब मैं आपको बताने वाला हूं तो दोस्तो यहाँ पर आपका फोटो कभी भी किसी होम पर रिजेक्ट नहीं होगा कहीं पर आप लगाएंगे तो नमब चाना है एक आप सिम्पल depend कर और अपना पासपोर्ट साइज फोटो खिचवाएं दोस्तो जब भी आप पासपोर्ट साइज फोटो खिचवाएं तो फोटो के पीछे जो बेग्राउंड है वो दोस्तो simple होना चाहिए केवल color में होना चाहिए अगर आपके form में कोई भी background color मांगा है तो आप उस पर photo खिचवाईए वरना आपको तो background पर हमेशा photo खिचवाना है चाहे white background पर खिचाईए या फिर sky blue पर sky blue या फिर white background पर photo खिचवाते हैं और आप कहीं पर उसे लगाएंगे तो दोस्तो आपका form कभी भी reject नहीं होगा आप दोस्तो background इडिट बाद में भी करा सकते हैं अगर आप चाहें तो कहीं पर photo खिचवा लिजे जब भी आप edit करें तो वहाँ पर अपना background color चेंज कर लें नमबर थ्री दोस्तो जब भी आप passport size photo खिचवाने जाएं इस्टूडियो में या घर पे ही खुद खिचें तो दोस्तो आपको कुछ चीजे हमेशा याद रखना चाहिए जैसे जब भी आप passport size photo खिचवाएं तो आपको सामने देखना है कैमरे में देखना है इसके बाद दोस्तो आपके जो दोनों कंढ़े हैं वो बराबर होने चाहिए और दोस्तो जो दोनों कान है वो दोनों तरफ का जो कान है आपका वो सामने देखने में बराबर देखने चाहिए दोस्तो इन सारी चीजेँ को आप धान में रखिए जब भी आप passport size photo खीचते हैं या फिर कहीं पर खीचवाते हैं अगर आपको कोई भी दिकत देखती है कि कंदा हमारा उपर नीचे है या कान एक तरफ की ज़्यादा दिख रहे हैं एक तरफ की नहीं दिख रहा है तो दोस्तों आप तूरंथ ही दूसरा photo capture कराईए अगर नंब बड़ी गलती कर देते हैं कभी भी passport size photo को ज्यादा edit नहीं कराना चाहिए आपको natural photo देना होता है real photo passport size photo देना होता है किसी वीव फोम में तो दोस्तों यहां पर editing कराते समया कुछ ही चीजे कराईए जैसे brightness थोड़ा सा बढ़ा लीजिए light थोड़ा सा बढ़ा लीजिए contrast थो का निसान है तो उसे कभी भी remove मत कराईए और दोस्तों यहां पर आप अपने photo का background भी change करा सकते हैं edit कराते समया अगर होम में कोई color मांगा है जो भी background का उसे आप add करा लीजिए या फिर खुद से आप white और sky blue दो color आप यहां पर background का रख सकते हैं तो दोस्तों कभी भी passport size photo क edit जादा मत कराईए नमबर 5 photo size दोस्तों वैसे तो passport size photo का जो original size है वो है 3,5-4 cm मतलब जो photo की चोड़ाई है वो 3,5 cm और जो लंबाई है photo की वो है 4,5 cm लेकिन दोस्तों अब जो form आते हैं जहां पर photo आपको चिपकाना होता है उसकी जो size है वो छोटा होता है इसलिए दोस्तो जो original size है उससे छोटी लोग passport size photo बनाते हैं आप उसे भी लगा सकते हैं लेकिन अगर आप online कहीं पर भर रहे हैं तो आपको यही 3,5-4 cm का size है आपको उसी हिसाब से photo बनवा कर upload करना होगा बस आपको ध्यान रखना होगा कि कितने केवी में वहाँ पर मागा गया है नमबर 6, name and date वाली passport size photo दोस्तो जब भी आप name and date वाली passport size photo बनावाएं तो उसका जो name, date of birth, photo date जो भी आप photo पर लिखवा रहे हैं उसका जो font है वो simple होना चाहिए, style font नहीं होना चाहिए, एक simple font होना चाहिए, अक्षर bold होने चाहिए और जो अक्षर का color है वो black होना चाहिए इसके बाद दोस्तो जो font background है जो अक्षर के पीछे का जो background है वो white होना चाहिए, तो दोस्तो जब भी आप name and date वाली passport size photo बनाएं तो आप इन बातों को हमेसा ध्यान में रखें, तो दोस्तो ये था passport size photo बनाने का सही तरीका, अगर आप हमारे बताएगे, stop को follow करेंगे तो आ प्लीज लाइक कीजिए, अगर आपको पसंद नहीं आई है तो डिसलाइक कीजिए, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आये हैं, तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe कीजिए, मिलते हैं, आपको एक दूसरे वीडियो में तबती के लिए आप इस वीडियो को share कर दीजिए, thank you, धन्यवाद,